Hello friends, welcome to our channel. आपने देखा ही होगा आज मार्केट में फॉल आया है। निफ्टी मिड कैप और स्मॉल कैप में लगभग लगभग 1.8 परसेंट का फॉल देखने को मिला है। तो ब्रॉडर मार्केट में हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। ऐसे में काफ़ी लोगों का जो पोर्टफोलियो है आज रेड में क्लोज हुआ होगा। मुझे आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए आज का आपका पोर्टफोलियो रेड में बंद हुआ कि ग्रीन में। आज हम लोग बात करने वाले हैं दो स्टॉक के बारे में जो कि बहुत ही अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रहे हैं। इस मार्केट में भी हमको वो बहुत अच्छे लेवल पे मिल रहे हैं। उससे पहले हम बात कर लेते हैं कुछ स्टॉक्स के बारे में जो कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। पहला है जुबिलेंट फूडवर्क्स। इसको हमने कल ही डिस्कस किया था और मुझे लग रहा था कि स्टॉक में रिवर्सल आने वाला है। आप देख ही सकते हैं आज के मार्केट के फॉल में भी स्टॉक ने बहुत ही बढ़िया मूव दिया था। बाद में इसमें प्रॉफिट बुकिंग आ गया, लेकिन आज स्टॉक ने करीब करीब पाँच परसेंट का मूव दे दिया। अगला है बजाज कंज्यूमर केयर। ये स्टॉक को हमने तीन तारीख को डिस्कस किया था और आप देख सकते हैं स्टॉक में सिर्फ आज ही के दिन करीब छः परसेंट का मूव आ गया है। ये स्टॉक में मेरे प्लान सभी इंटैक्ट हैं। तीसरा है फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज। ये स्टॉक को भी हमने दो तारीख को डिस्कस किया था और यहाँ पे मेरा 280 के लेवल से हाई ब्रेक होने पे एंट्री का प्लान था जो कि आज ट्रिगर हो गया है और ये स्टॉक में भी मेरा प्लान्स इंटैक्ट है। और अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो इसमें मेरा बहुत ही बढ़िया टारगेट बना है। अराउंड तीन महीने में तीस परसेंट का हम टारगेट का प्लान इसमें कर रहे हैं। ये वीडियो में हमने इस स्टॉक के साथ साथ और दो स्टॉक्स के बारे में भी डिस्कस किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो चेकआउट कर लीजिएगा। नेक्स्ट स्टॉक है अरविंद लिमिटेड। ये स्टॉक को हमने ब्रेकआउट पर डिस्कस किया था तेईस तारीख को और हमारा रिटेस्ट पे खरीदने का प्लान था और स्टॉक बहुत दिनों तक रिटेस्ट लेवल पे ही कंसोलिडेट कर रहा था। तो लोग थोड़ा परेशान हो गए थे और बार बार पूछ भी रहे थे कि ये स्टॉक में क्या होने वाला है, क्या करना है इस स्टॉक में। तो आप देख सकते हैं ये स्टॉक फाइनली हमारे बाइंग लेवल से अराउंड थर्टीन परसेंट का मूव आज दे दिया है। तो मार्केट आप देख सकते हैं बहुत ही वोलेटाइल चल रहा है। अगर आप कुछ भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने का प्लानिंग कर रहे हैं तो सोच समझ के स्टॉक में प्लानिंग करें और अपने पोजीशन साइजिंग पे खास ध्यान दें। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे आज के स्टॉक के बारे में। आज का हमारा पहला स्टॉक है मैक्स स्टेट्स। अभी हम लोग चार्ट के डेली टाइम फ्रेम में है और आप देख सकते हैं 333 के लेवल पे एक जो रेजिस्टेंस था इस लेवल से स्टॉक में ब्रेकआउट आके अभी रिटेस्ट हो गया है। और ब्रेकआउट का कैंडल भी आप देख सकते हैं बहुत ही स्ट्रांग था, करीब 18 परसेंट का, और उसमें वॉल्यूम भी बहुत अच्छा आया था। अभी स्टॉक रिटेस्ट भी कर रहा है इसी लेवल को सपोर्ट की तरह लेके, लेकिन मार्केट की वॉलेटिलिटी में हम ये नहीं बोल सकते कि स्टॉक ये सपोर्ट लेवल को अभी रेस्पेक्ट करेगा कि नहीं। तो स्टॉक अगर इसी लेवल से बाउंस बैक करता है और कुछ बुलिश सिग्नल देता है तो उस केस में हम तो उस केस में हम स्टॉक में एंट्री प्लान करेंगे। और इन केस स्टॉक ये लेवल को रेस्पेक्ट नहीं करता है तो हमें एक और सपोर्ट इस लेवल पे दिख रहा है अराउंड 320 के लेवल पे। तो ये भी एक स्टॉक के लिए सपोर्ट हो सकता है, लेकिन इसके नीचे स्टॉक बेयरिश हो जाएगा। तो इस लेवल पे अगर स्टॉक में कहीं हमें बुलिश सिग्नल दिखता है तो हम स्टॉक में अपनी एंट्री प्लान कर सकते हैं। उस केस में हमें 380 के लेवल पे एक टारगेट मिल सकता है। हमारा अगला स्टॉक है wipro। ये स्टॉक को हम वीकली टाइम फ्रेम में देख लेंगे। जैसे देखिए, आप लोग का बहुत सारा क्वेरी रहता है कि ये सब स्टॉक को हम कैसे ढूंढते हैं, तो उसके लिए मैं मैनुअल सर्च के साथ साथ एक स्कैनर भी यूज़ करती हूँ और स्कैनर से मुझे थोड़ा हेल्प भी मिलता है। यह है स्टॉक एज का स्कैनर। ये स्कैनर के बारे में हमने एक वीडियो भी बनाया है और उसमें हमने बताया भी है कि ये स्कैनर को आप फ्री में कैसे यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो का लिंक पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगी, प्लीज़ चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए वापस चलते हैं हमारे स्टॉक पे। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक डबल टॉप बनने के बाद स्टॉक में ये फॉल आया था और स्टॉक ये जो लेवल है हमारा 445 के लेवल पे, इस लेवल पे स्टॉक रेजिस्टेंस ले रहा था। यहाँ पे एक हमें इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न भी मिला और ये पैटर्न बनने के बाद स्टॉक में इस लेवल से ब्रेकआउट हो गया था और अभी स्टॉक में रिटेस्ट आया है। इसमें ये स्टॉक में मैंने पहले भी एंट्री प्लान किया था और आप देख सकते हैं ये मैंने ये प्राइस रेंज ड्रॉ किया और हम इधर पुट करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मेरा टारगेट भी अचीव हुआ है। और मैंने ये 20% का मेरा टारगेट अचीव होने के बाद यहाँ पे मेरा प्रॉफिट बुकिंग कर लिया था। अभी मैं फिर से यहाँ पे एंट्री प्लान करने का सोच रही हूँ क्योंकि स्टॉक मुझे करेक्शन में मिल रहा है और रिटेस्ट कर रहा है अभी स्टॉक। और यहाँ पे अगर मैं 200 ईएमए प्लॉट करूँ तो आप देख सकते हैं तो स्टॉक लगभग 200 ईएमए के ऊपर सपोर्ट ले रहा है। एक और चीज़ अगर मैं ऐड करूँ तो आप देख ही रहे हैं मार्केट में फॉल आ रहा है, तो बाइंग जो है अभी डिफेंसिव स्टॉक्स के ऊपर शिफ्ट हो रहा है, जैसे कि एफएमसीजी और IT sector में। तो यहाँ पे मेरे लिए एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रही है, इसलिए मैं ये स्टॉक को कंसिडर अभी कर रही हूँ। चलिए स्टॉक को डेली टाइम फ्रेम में देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टॉक में फॉल आ रहा था और स्टॉक कंटिन्यूअसली लोअर लोज और लोअर हाइज बना रहा था। ये फॉल के बाद ये सपोर्ट लेवल पे हमें एक बुलिश एनगल्फिंग कैंडल मिला और इसी के बाद आप अगर नोटिस करेंगे स्टॉक में हायर लोज बन रहे हैं। और अगर हम लास्ट थ्री फोर डेज का कैंडल्स को नोटिस करें तो ये जो लो है ये अभी ब्रेक नहीं हो रहा है, तो मुझे लग रहा है स्टॉक यहाँ से अपमूव चालू कर दिया है। और यहाँ पे एक और हमें पॉजिटिव चीज़ ये भी दिख रहा है कि ये जो 200 डे ईएमए है इसी के ऊपर सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक अभी ऊपर मूव कर रहा है। थोड़ा सा आरएसआई को भी देख लेते हैं। देखिए ये जो फॉल के समय आरएसआई कंटिन्यूअसली नीचे ही शिफ्ट हो रहा था, उसमें भी अभी हायर लोज और हायर हाइज बन रहे हैं, तो आरएसआई के तरफ से भी हमें थोड़ा स्ट्रेंथ दिख रहा है। और यहाँ पे मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ मुझे एक और दिख रहा है, कि आज का जो कैंडल बना है, आप देखिए लास्ट जो आज का कैंडल बना है, ये कैंडल एक हैमर कैंडल है जो कि एक रिवर्सल का साइन है। तो चलिए सारे पॉजिटिव पॉइंट तो हमने डिस्कस कर लिए, अभी बात कर लेते हैं स्टॉक में एंट्री कैसे प्लान करें। 466 के लेवल का हाई अगर ब्रेक होता है तो मैं स्टॉक में एंट्री प्लान करूंगी। उस केस में मुझे बहुत सारे टारगेट यहाँ पे मिल रहे हैं, जो भी रेजिस्टेंस लेवल्स हैं वो सारे मेरे टारगेट बन जाएंगे। पहला टारगेट 476 के लेवल पे मिल जाएगा जो कि इमीडिएट टारगेट है। वैसे ही अगर हम देखते जाएंगे तो 492 के लेवल पे एक और टारगेट, 523 के लेवल पे एक और टारगेट और इवेंचुअली स्टॉक में 545 के लेवल पे हमें एक और टारगेट मिल रहा है। मैं अपना स्टॉप लॉस को इमीडिएट टारगेट के लिए इसी हैमर कैंडल के नीचे प्लान करूंगी, 450 के नीचे। और अगर थोड़ा सेफ स्टॉप लॉस या फिर पोजिशनल स्टॉप लॉस प्लान करना हो तो 435 के नीचे प्लान करूंगी दूसरा स्टॉप लॉस। मेरा पहला स्टॉप लॉस छोटा रखने का एक ही रीज़न है कि मार्केट अभी वोलेटाइल है, मैं नहीं चाहती अगर स्टॉक में कुछ डाउनवर्ड मूवमेंट आए तो मुझे ज़्यादा लॉस हो और मैं टाइमली स्टॉक से निकल सकूँ। तो यहाँ पे अगर हम मेज़र करेंगे तो हमारा अराउंड 6% के रिस्क के सामने मुझे 17% का रिवार्ड का रेशियो मिल रहा है। लेकिन ध्यान में रखें 435 से नीचे स्टॉक बेयरिश हो जाएगा। और ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, मुझे लग रहा है स्टॉक इस हिसाब से बिहेव करेंगे, लेकिन आपका पॉइंट ऑफ व्यू मेरे से अलग हो सकता है या मार्केट मेरे फेवर में नहीं जा सकता है। तो इसलिए आप प्रॉपर एनालिसिस के साथ ही अपनी एंट्रीज या एग्जिट प्लान करें और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले लें। ये मेरी तरफ से कोई बाइंग या सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। आपको हमारा आज का एनालिसिस कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताइए। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.